हेलो दोस्तों S P A classes one में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। देखिए यहाँ मैथ को हम बता रहे हैं। मैथ आपकी परीक्षा के लिए अति उपयोगी है। यहाँ क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक घन के पृष्ठ का क्षेत्रफल, एक घन के पृष्ठ का क्षेत्रफल 216 वर्ग मीटर है, तो उस घन का, तो उस घन का आयतन क्या है? घन के आयतन के बारे में पूछा है, तो घन का आयतन कैसे निकाला जाता है? देखिए कोई भी घन है, घन का आयतन निकालने के लिए उसका सूत्र है। घन का आयतन निकालने के लिए उसका सूत्र है, घन के आयतन का सूत्र है आयतन बराबर, घन के आयतन का सूत्र है आयतन बराबर ए क्यूब। ए क्यूब माने यानी भुजा जो आई है, भुजा का घन होता है। भुजा को तीन बार गुणा करेंगे तो उसी को क्यूब कहते हैं। आयतन बराबर ए क्यूब है, यह घन के आयतन का है। और क्वेश्चन हमें घन के पृष्ठ के क्षेत्रफल 216 वर्ग मीटर हैं, तो उस घन का आयतन ज्ञात करना है। अब देखिए पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, घन के पृष्ठ के क्षेत्रफल, घन के पृष्ठ के क्षेत्रफल बराबर यहाँ पर है सिक्स ए स्क्वायर, क्षेत्रफल हमें दिया हुआ है 216 वर्ग मीटर है, तो छः से इसको काट देंगे, छः त्रिक अट्ठारह तीन बच गया, छः छः त्रिक अट्ठारह तीन बच गया, छत्तीस हो गया, छः छः छत्तीस, यानी ए स्क्वायर बराबर छत्तीस, तो ए बराबर क्या है, छः है। छः हमारी एक भुजा का मान हो गया, क्या हो गया, छः हमारी एक भुजा का मान हो गया। तो हमने ऊपर लिखा है घन का आयतन, घन का आयतन बराबर यानी ए क्यूब है। ए क्यूब का मतलब छः गुणे छः गुणे छः, छः का गुणा तीन बार होगा, छः छः छत्तीस, छः छः के छत्तीस में फिर छः से गुणा करेंगे तो देखिए छत्तीस गुणे छः, छः छः छत्तीस, छत्तीस अट्ठारह, अट्ठारह तीन इक्कीस, इसका आयतन कितना होगा, इतना 216 घन मीटर होगा। तो हमारा <clears throat> विकल्प नंबर तीन सही है। यह ऐसा घन दिया है जिसका संपूर्ण पृष्ठ और आयतन दोनों बराबर है। हर घन का संपूर्ण पृष्ठ यानी हर घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल और हर हर घन का आयतन बराबर नहीं होता है। मात्र इसमें जिसकी भुजा छः है उसमें उसका क्षेत्रफल यानी बक यानी पृष्ठ का क्षेत्रफल और आयतन दोनों बराबर होता है। देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ लिखा हुआ है कि एक खिलाड़ी किसी वृत्ताकार पथ के सात चक्कर लगाकर 2200 मीटर की दूरी तय करता, 2200 मीटर की दौड़ पूरी करता है, तो उस वृत्ताकार पथ की त्रिज्या क्या है? तो इसमें हमें पथ की त्रिज्या पूछा है, तो किसी भी वृत्त का परिधि, वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि बराबर क्या होता है? टू पाई आर. अब टू पाई आर जो परिधि होती है वह एक चक्कर लगा रहा है, अगर एक चक्कर लगाता तो ज्ञात हो जाता टू पाई आर से, लेकिन वह सात चक्कर लगा रहा है, यानी सात गुणे टू पाई आर बराबर बाईस सौ मीटर है। अब हम आर जब ज्ञात करेंगे तो इधर चला जाएगा सब, बाईस सौ, बाईस सौ बटे सात गुणे टू पाई। अब इसी बेस पर आगे हल करेंगे। देखिए अब यहाँ है बाईस सौ गुणे, यहाँ सात हो गया, यहाँ दो हो गया, और ये पलट जाएगा, बाईस बटा सात का सात बटा बाईस हो गया, सात से सात कैंसिल हो गया, बाईस से बाईस कैंसिल हो गया, एक बच गया, यानी अब कितना आ गया? सौ बटा दो। सौ बटा दो का मतलब कितना आ गया? पचास मीटर। ये कितना आ गया? पचास मीटर। हमें आर ही ज्ञात करना था, हमारी आर त्रिज्या जो है वो पचास मीटर है। पचास मीटर विकल्प नंबर तीन में लिखा हुआ है, तो विकल्प नंबर तीन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए यहाँ तीसरा क्वेश्चन लिखा है, एक वर्ग की प्रत्येक भुजा चौदह सेंटीमीटर है, वर्ग के अंदर सबसे बड़े बड़े वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? वर्ग का मतलब जिसकी सभी भुजाएँ बराबर हों उन्हें क्या कहते हैं? वर्ग कहते हैं। मान लीजिए इनकी भुजा यह चौदह है, इनकी भुजा यह चौदह है, इनकी भुजा यह चौदह है, वर्ग की भुजा यह चौदह है। अब यहाँ से अगर एक वृत्त बनाते हैं तो देखिए वृत्त एकदम पूरा स्पर्श करता हुआ जा रहा है। तो ये पूछ रहा है वृत्त के वर्ग यानी वृत्त वर्ग के अंदर सबसे बड़े वृत्त, सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो जब क्षेत्रफल ज्ञात करना है, देखिए जब क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो सबसे पहले वृत्त का व्यास ज्ञात करेंगे। वृत्त का व्यास कितना है? चौदह सेंटीमीटर है। तो व्यास की आधी त्रिज्या होती है, यानी चौदह बटा दो बराबर सात।
सात सेंटीमीटर की त्रिज्या हो गई, चूँकि प्रत्येक भुजा सेंटीमीटर में दिया हुआ है, इसलिए चौदह बटा दो व्यास की आधी त्रिज्या होती है। तो यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या है, देखिए सेंटर से किनारे तक त्रिज्या है, सात सेंटीमीटर त्रिज्या हो गई। हमें पूछा है वृत्त के यानी अंदर सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल। वृत्त का क्षेत्रफल देखिए क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर होता है। आर का मान हमारे पास सात सी एम आया है, पाई का मान बाईस बटा सात होता है गुणे सात, आर स्क्वायर है सात है, सात से सात कैंसिल कर दीजिए, सात से बाईस में गुणा होगा, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, पंद्रह क्षेत्रफल है, पंद्रह वर्ग सी एम होगा। यही हमारा उत्तर होगा। यह विकल्प नंबर तीन में दिया हुआ है। देखिए यह समझ में आ गया होगा मेरे समझ से कि चौदह सेंटीमीटर का वृत्त है तो वृत्त की स्पर्श करता हुआ सबसे बड़ा वृत्त बन सकता है। चौदह सेंटीमीटर के वर्ग में स्पर्श करता हुआ चौदह सेमी व्यास का वृत्त बन सकता है। वृत्त का व्यास का आधा त्रिज्या होती है, त्रिज्या सात आ गई, सात आ गई। वृत्त का क्षेत्रफल पूछा है, पाई आर स्क्वायर होता है, तो सात में पाई आर स्क्वायर का मतलब बाईस बटे सात गुणे सात, बाईस बटे सात गुणे सात, सात से सात कैंसिल आउट, सात से बाईस में गुणा किया, एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर आ गया। यही हमारा उत्तर होगा। देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए यहाँ अगला क्वेश्चन लिखा, मोहन एक घड़ी दस प्रतिशत हानि पर बेचा, यदि वह पैंतालीस रुपये अधिक पर बेचता तो पाँच प्रतिशत का लाभ होता, घड़ी का मूल्य क्या है। अब देखिए अगर वह दस प्रतिशत हानि पर बेचा है और पाँच प्रतिशत लाभ पर बेचता तो पैंतालीस रुपये अधिक मिलता। तो यहाँ पर यह नियम है, जो हानि और लाभ इन दोनों के बीच का अंतर कितना है, दस प्रतिशत हानि है, पाँच प्रतिशत लाभ है, इनके बीच का अंतर पंद्रह प्रतिशत है। पंद्रह प्रतिशत बराबर पैंतालीस है, तो एक प्रतिशत बराबर पंद्रह तिया पैंतालीस, तो सौ प्रतिशत इसका दाम होता है। तो तीन गुणे सौ यानी तीन सौ हो गया, तीन गुणे सौ बराबर तीन सौ रुपये। हमें जो घड़ी का क्रय मूल्य है वह कितना आ गया, तीन सौ रुपये आ गया। तो हमें पूछा है घड़ी का मूल्य क्या है, घड़ी का मूल्य तीन सौ रुपये है, विकल्प नंबर तीन में सही है। क्योंकि दस प्रतिशत हानि हो रही है, पाँच प्रतिशत लाभ हो रहा है, दोनों का अंतराल पैंतालीस रुपया है तो दस प्रतिशत हानि और पाँच प्रतिशत लाभ, कुल पंद्रह प्रतिशत के अंतर बराबर पैंतालीस है तो एक प्रतिशत के अंतर बराबर तीन है, सौ प्रतिशत के अंतर बराबर तीन सौ है तो तीन सौ ही हमारा सीपी होगा, क्रय मूल्य होगा। विकल्प नंबर तीन सही है। अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए यहाँ क्वेश्चन लिखा हुआ है, दो किताब तथा पाँच कलम का मूल्य दो सौ पच्चीस रुपये है। दो किताब, देखिए यहाँ दो किताब पाँच कलम का मूल्य दो सौ पच्चीस रुपया है, चार कलम तीन किताब का मूल्य तीन सौ बीस रुपया है। तो एक कलम की कीमत क्या है? तो पहले हमें एक कलम की कीमत ज्ञात करना है। कलम कलम बराबर मान लीजिए यक्स है और कलम के अलावा किताब का मूल्य दे रहा है, किताब बराबर वाई है। तो किताब को किताब की तरह अलग लिख लीजिए, कलम को कलम की तरफ। तो यहाँ कह रहा है दो किताब को हमने वाई माना है, दो वाई है और पाँच कलम है, यानी पाँच यक्स प्लस दो वाई, यानी पाँच की पाँच कलम और दो किताब का मूल्य कितना है, दो सौ पच्चीस रुपया है। तो पूछ रहा है यहाँ पे चार कलम, चार यक्स प्लस कलम का दाम हमने यक्स माना है, तीन किताब तीन वाई का दाम तीन सौ बीस रुपया है। यह समीकरण नंबर एक हो गया या समीकरण नंबर दो हो गया। तो समीकरण एक में इनको बराबर करने के लिए अब देखिए यहाँ पर क्या है, इनको बराबर करें या वाई को बराबर करें या यक्स को बराबर करें। तो मान लीजिए हम वाई को बराबर अगर कर रहे हैं तो वाई को जब बराबर करेंगे तो इसमें ऊपर वाले में तीन से नीचे वाले में दो से, यानी ऊपर वाले में तीन से नीचे वाले में दो से गुणा कर दीजिए। देखिए गुणा करेंगे तीन पचे पंद्रह यक्स प्लस तीन दूनी छः वाई बराबर तीन पचे पंद्रह, तीन दूनी छः एक सात, तीन दूनी छः, छः सौ पचहत्तर आ गया। अब दूसरे समीकरण में चार दूनी आठ यक्स प्लस तीन दूनी छः वाई बराबर दो सुनाई शून्य, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, इनको घटा दीजिए, घटा देंगे तो कट जाएगा वाई का मान। अब पंद्रह में से आठ निकल गया, सात यक्स बच गया। अब इनको घटा देंगे, छः सौ पचहत्तर है, छः सौ पचहत्तर में से छः सौ चालीस निकल गया तो पैंतीस बचेगा। अब यक्स का मान ज्ञात करना है, यक्स का मान हम कलम रखे हैं, काट देंगे तो जब कलम का दाम यहाँ निकालेंगे तो सात पचे पैंतीस, यक्स का मान कितना आ गया, पाँच रुपया आ गया।
अब समीकरण में इसका मान रख देंगे। जब समीकरण में इसका मान उठा के रख देंगे तो यहाँ पर क्लियर हो गया कि समीकरण में यानी यक्स, यक्स कलम का दाम पाँच रुपया है। किसी एक समीकरण में उठाकर रख दीजिए। जब समीकरण में उठाकर रख देंगे तो देखिए आगे कैसे हल है। यहाँ पर पहला समीकरण है पाँच यक्स प्लस दो वाई बराबर दो सौ पच्चीस है। तो यक्स का मान हमें मालूम है, तो पाँच गुणे पाँच प्लस दो वाई बराबर दो सौ पच्चीस। यहाँ पर हो गया पचवा पच्चीस हो गया। देखिए हम जो आगे निकाल रहे हैं यह गलत निकाल रहे हैं। हमें तो यहाँ दिया हुआ है एक कलम की कीमत क्या है। कलम को हमने यक्स माना है, यक्स का मान तो हमने निकाल लिया है। जब यक्स का मान हमने निकाल लिया है तो यह गलती से आगे हम हल करते जा रहे हैं, यानी हम किताब का मूल्य निकालने जा रहे हैं। तो किताब का मूल्य ना निकाल करके हमें कलम पूछा, कलम तक ही हम सीमित रहें। तो यक्स बराबर पाँच है, पाँच रुपया कलम का दाम आया है, तो विकल्प नंबर दो में हमें पाँच रुपया लिखा है, हमारा विकल्प दूसरा सही है। इस तरीके से ये पांच प्रश्न की वीडियो थी, यहीं समाप्त होती है। इसको देखिए, लाइक कीजिए, हम सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। एक सब्सक्राइब दान के रूप में दे दीजिए, आपका आभारी।